तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को एक ऐसे खबर के बारे में बताऊंगा जिसके बाद Pakistan का रोना धोना और भी बढ़ जाएगा। आप सब लोगों को पता ही होगा कि फिलहाल Pakistan इकोनॉमिकल क्राइसिस से गुजर रहा है और कुछ एक बिलियन डॉलर के लिए आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक या फिर अन्य देशों के सामने कटोरा फैला रहा है। वहीं पे दूसरी तरफ पाकिस्तानी आर्मी जनता का खून तो चूस रहा है, लेकिन फिर भी बजट के शॉर्टफॉल से गुजर रहा है। पाकिस्तानी आर्मी आए दिन इसलिए भी रोता रहता है क्योंकि वो जब अपने बजट को भारत के defence budget के साथ कंपेयर करता है तो उसे पता चलता है कि वो कितना पीछे है। पर अब Pakistan के आर्मी के साथ साथ Pakistan के उन सभी मीडिया हाउसों के भी रोना निकल जाएगा जो भारत के defence budget को अब तक क्रिटिसाइज कर रहे थे। रिपोर्ट के मुताबिक अब दुनिया में केवल मात्र दो ही देश बचा है जो भारत से अधिक defence budget रखता है, और ये दो देश है United States और China. मतलब भारत अब तीसरा दुनिया का सबसे अधिक defence budget वाला देश बन चुका है। दोस्तों, SIPRI या फिर कह तो Stockholm International Peace Research Institute की तरफ से हाल ही में एक रिपोर्ट जारी किया गया, जहां पे साल 2021 में टोटल दुनिया के जो military spending है उसका जिक्र था। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2021 में पूरा दुनिया करीबन 2.1 trillion डॉलर मतलब 2100 billion डॉलर मिलिट्री के ऊपर खर्चा किया है, जिनमें भारत का नंबर तीसरे पोजीशन में है। यहाँ पे भारत से आगे केवल मात्र दो देश है, जिनमें अमेरिका एक नंबर पे और China दूसरे नंबर पे है। हालांकि अगर टॉप पांच देशों को देखा जाए तो अमेरिका, China, भारत के अलावा इसमें ब्रिटेन मतलब United Kingdom और Russia भी शामिल है। और दोस्तों, इन पांच देशों के द्वारा टोटल global defence budget मतलब 2113 billion डॉलर का करीबन 62% खर्चा किया गया है, जो साल 2020 के मुकाबले में 0.7% अधिक है। SIPRI के अधिकारी के तरफ से यह भी बताया गया है कि Covid-19 के पैंडेमिक के कारण जो इकोनॉमिक डाउनफॉल आया था उसके बावजूद military spending में किसी भी तरीके का कोई कमी नहीं आया है। हालांकि military spending सालाना 6.1% के नॉर्मल दर पे बढ़ता है, लेकिन इस बार पैंडेमिक के कारण ये दर घटा है, लेकिन पहले के मुकाबले में टोटल defence spending बढ़ा भी है। जबकि दोस्तों, SIPRI की तरफ से ये भी बताया गया है कि महंगाई दर बढ़ने के कारण defence spending में जो थोड़ा बहुत बढ़ोतरी हुआ है ये उतना अधिक नहीं है। रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि साल 2020 में पूरा दुनिया के द्वारा global जीडीपी की करीबन 2.3% डिफेंस के ऊपर खर्चा किया गया था, जबकि इस साल जीडीपी के मुकाबले में खर्चा थोड़ा कम हुआ है। साल 2021 में वर्ल्ड जीडीपी के करीबन 2.2% defence budget के रूप में खर्चा किया गया। दोस्तों, ये जो defence budget को लेकर रिपोर्ट आया है उसके मुताबिक साल 2021 में अमेरिका के द्वारा डिफेंस के ऊपर करीबन 801 billion डॉलर खर्चा किया गया है, जो कि साल 2020 के मुकाबले में करीबन 1.4% कम है। जबकि China के द्वारा करीबन दो सौ तिरानबे billion डॉलर खर्चा किया गया है, जो कि साल 2020 के मुकाबले में 4.7% अधिक है। भारत के द्वारा करीबन 76.6 billion डॉलर खर्चा किया गया है, जो साल 2020 के मुकाबले में 0.9% अधिक है। लेकिन अगर 10 साल पहले के इसी defence budget के साथ मतलब साल 2012 के defence budget के साथ इसे कंपेयर किया जाए तो ये करीब करीब 33% अधिक है। SIPRI के द्वारा ये भी बताया गया है कि भारत के जो defence budget है उसका करीबन 64% एक्विजिशन और डोमेस्टिकली प्रोड्यूस हथियारों के लिए खर्चा किया जाता है। हालांकि चौथे नंबर पे नाम United Kingdom का है, जो एक समय भारत के ऊपर राज करता था। United Kingdom के द्वारा साल 2021 में डिफेंस के लिए करीबन 68.4 billion डॉलर खर्चा किया गया है, जो कि साल 2020 के मुकाबले में 3% अधिक है।
और पांचवा नंबर पे नाम भारत के सबसे क्लोज तरीन एलाई मतलब Russia का है, जिससे भारत के द्वारा सबसे अधिक मात्रा में हथियारों को खरीदा जाता है। रिपोर्ट के मुताबिक Russia के द्वारा साल 2021 में 65.9 billion डॉलर डिफेंस के लिए खर्चा किया गया, जो इससे पहले के साल के मुकाबले में 2.9 परसेंट अधिक है। और दोस्तों, इससे Pakistan को जलन इसीलिए होगा क्योंकि भारत के जो टोटल defence budget है, ये Pakistan के संपूर्ण बजट के मुकाबले में भी अब अधिक होता जा रहा है। और Pakistan जो कुछ एक बिलियन डॉलर के लिए इधर उधर हाथ फैला रहा है, भारत तो उतना पैसा छोटे मोटे डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट में ही खर्चा कर देता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।